गांव की समृद्धि की राह में आदित्य ने अपनी साथी गांव वालों को भी जोड़ा। उसने समृद्धि और समाज के लिए कई योजनाएं चलाईं, जिनसे गांव में नई ऊर्जा और जीवन की बढ़ती हुई गुणवत्ता की अनुभूति हुई। आदित्य ने स्वच्छता अभियान चलाया, बेरोजगारी को कम करने के लिए कई रोजगार सृष्टि की और खेती में नई तकनीकों का प्रचार प्रसार किया। गांव के बच्चों के लिए उसने एक शिक्षा योजना चलाई, जिससे उन्हें उच्च शिक्षा का मौका मिला। वह गांव के बच्चों को बोर्ड और प्रतियोगिता की तैयारी के लिए मदद करने के लिए समर्पित था। इससे गांव का युवा पीढ़ी न केवल अच्छी शिक्षा प्राप्त कर रही थी, बल्कि उन्हें अच्छी रोजगार भी मिल रही थी। आदित्य का सपना था कि उसका गांव पूरी तरह स्वावलंबी हो जाए और वहां के लोगों को आत्मनिर्भर बना दें। उसने गांव में किसानों को नई खेती की तकनीकों का प्रशिक्षण दिया, जिससे उनकी उत्पादकता में वृद्धि हुई। एक दिन गांव में एक विदेशी व्यापारी आया और उसने आदित्य के गांव की उत्पादों की महक, स्वाद और गुणवत्ता को देखकर बहुत प्रशंसा की। उसने गांव के उत्पादों का विपणन करने के लिए एक समझौता किया और उन्हें विश्व बाजार में पहचान दिलाने का वादा किया। इससे गांव वालों की आजीविका में सुधार हुआ और उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत हुई। आदित्य ने गांव में विज्ञान, प्रौद्योगिकी और कला के क्षेत्र में भी सुधार करने के लिए कई पहल की। उसने गांव में लाइब्रेरी, साक्षरता कक्षाएं और सामुदायिक केंद्र स्थापित किए। इससे लोगों की सोच, ज्ञान और सामाजिक जागरूकता में भी सुधार हुआ। आदित्य ने देखा कि गांव को समृद्धि की ऊंचाइयों तक पहुंचाने के लिए सभी वर्गों को साथ मिलकर काम करना आवश्यक है। उसने गांव में समृद्धि, सामाजिक न्याय और सामूहिक साहस की भावना बढ़ाई। इस प्रकार आदित्य ने अपने सपनों को हकीकत में बदलने में सफलता प्राप्त की और अपने गांव को समृद्धि की ऊंचाइयों तक पहुंचाया। उसकी कहानी ने दिखाया कि सही मेहनत, संघर्ष और ईमानदारी से जीवन को बदला जा सकता है और एक व्यक्ति अपने सपनों को पूरा करने में सक्षम हो सकता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।